नमस्का दूस्तूप स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरुजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का प्रिस्न डिस्कस करेंगे तो हम यहां जिस प्रिस्न की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रस्न हमारा क्या है प्रस्न है कि एक बर्गाकार खेत का परिमाप 400 मीटर है उस खेत का छेत्र फल तथा खेत में 5 रुपे- uniform घास लगवाने का बैद कितना होगा ठीक है उसने हमसे कहा है कि एक खेट है और खेट का आकार कैसा है खेट का आकार है बर्गाकार ठीक है तो हमने यह एक खेट बना लिया जिसका आकार है बर्गाकार लोग लिए एक खेट बन गया अब उसने कहा इसका परिमाब कितना है चार सो मीटर तो यहां लिखेंगे बरगाकार खेत का परिमाब बराबर है 400 मीटर ठीक है जो उसने दिया हमने यहां पर वो लिख लिया है उसने कहा बरगाकार खेत का परिमाब 400 मीटर है तो हमने यहां पर 400 मीटर लिख लिया अब आगे क्या करेंगे अब बर्गकार खेत का परिमाप का सुत्र होता है 4 इंटू भुजा बराबर हो जाएगा 400 तो भुजा बराबर कितना निकल के आएगा 400 भागे 4 से काट देंगे तो भुजा बराबर 100 टीक है है हमारी उस बरगाकार खेत की भुजा नकल आई जो की 100 मिटर है अब बरगाकार खेत की ब्भुजा नकल आएगी तो हमें निकालना है खेत का छैतर फल बर्गा का यानि खेत का शेत्रफल बराबॉर क्या हो जाएगा भूजा का स्कुरम हो जाएगा जनुitel हो जाएगा होजा हमारे सो दो फ OHS मगर यंदा, जबकर दो करेंगी कितना कि आएगा 12,000 यहां मुटर्द Deck स्कृर्ड नकालाया क्योंकि जब भर्गा का खेत है तो जब खेत की भुजा नकल आई तो भुजा का स्कृर्र कर दिया तो हमने उस खेत का चिद्ध भल नकाल दिया अब उसने हमसे पूचा है कि खेत में पांचरुपशेट गास लगवाने का बै कितना हूगा उसको निकाल लेंगी जो हमारा एरिया आया है दस हजार उसमें गुणा करेंगे पीपति बर मीटर गास के खर्च ए स्थ良त पांच रुपे का गुरा करेंगी तो यह कितना हो जाएगा पचास अजार वे रुप्यों में आ जाएगा ठीक है तो उस खेत का चित्रफल नकल किया आया सा दस अजार बर्ग मीटर और उस खेत में घास लगवाने का जो खाचाया वह आया पचास अजार रुपे ठीक है तो ऐसे ही नौलेज बढ़ाने वाले वेडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरूजी के साथ नमस्कार